Hello friends, welcome back to my channel legal help in Hindi. Friends, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं IPC के Section 114 यानी कि 114 के बारे में। किसी भी अपराध को करने के लिए उकसाने वाला अगर अपराध होते समय वहां पर उपस्थित हो तो वो Section 114 के अंतर्गत कवर होता है। तो चलिए समझते हैं कि IPC का Section 114 हमें क्या बताता है। वीडियो से आखिर तक जुड़े रहिए। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Indian Penal Code 1860 Section 114 जो कि चैप्टर 5 से लिया गया है और चैप्टर 5 अबेटमेंट से रिलेटेड है। इस चैप्टर में सेक्शन 107 से लेकर 120 तक सभी धाराओं के अंतर्गत किए गए अपराधों और उनकी पनिशमेंट के बारे में बताया गया है। इस चैप्टर में टोटल 20 धाराएं हैं जो कि उकसाने के लिए, जिसे हम अबेटमेंट या फिर दुष्प्रेरण कहते हैं, उससे रिलेटेड होती हैं। Abettor present when offence is committed यानी कि अपराध होते समय उकसाने वाले का वहां पर उपस्थित होना। किसी भी क्राइम को करने के लिए किसी व्यक्ति को उकसाना और क्राइम करते समय उकसाने वाला जब मौके पर मौजूद रहता है तो ये समझा जाता है कि Section 114 के अंतर्गत अपराध हुआ है और उस व्यक्ति को उसी क्राइम के अकॉर्डिंग पनिशमेंट मिलती है। इस धारा के तहत अपराध होने के लिए कुछ बातों का होना जरूरी होता है, जैसे कि जो काम हुआ है वो कानून की नज़र में अपराध होना चाहिए, गलत होना चाहिए। दूसरा पॉइंट ये कि जो अपराध हुआ है वो उकसाने के बाद ही होना चाहिए, यानी कि अपराध करने वाला व्यक्ति किसी के उकसाने के बाद वो अपराध करता है। और तीसरा सबसे ज़रूरी पॉइंट कि जहाँ पर अपराध हुआ है वहाँ पर वो उकसाने वाला व्यक्ति भी मौजूद होना चाहिए। तो हम इसे एक एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं कि राम अपने फ्रेंड श्याम को उकसाता है कि वो राजेश को मार डालें। यहाँ पर राम उकसाने के लिए दोषी है। अगर श्याम राजेश को मार देता है तो राम जिसने उकसाया था उस जगह पर प्रेजेंट ना होते हुए भी उकसाने के लिए IPC के Section 109 के अंतर्गत दंडित किया जाएगा। लेकिन इन केस अगर अपराध जहां पर हुआ है वहां पर उकसाने वाला व्यक्ति भी मौजूद हो तो उस व्यक्ति को IPC के Section 114 के तहत पनिशमेंट दी जाएगी। इस सेक्शन के लिए ये ज़रूरी होता है कि उकसाना तो एक जगह पर हो और जहां पर भी अपराध हो रहा हो वहां पर उकसाने वाला भी मौजूद होना चाहिए। तो इस सेक्शन के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि उकसाने का काम पहले हुआ हो और जब अपराध होता है तो वो उकसाने के कारण होना चाहिए और अपराध होते समय उकसाना वाला व्यक्ति वहाँ पर मौजूद होना चाहिए। और अगर हम इस सेक्शन में पनिशमेंट की बात करें तो पनिशमेंट क्राइम के अकॉर्डिंग ही डिसाइड की जाती है। कौन सा मजिस्ट्रेट इस केस को सुनेगा वो भी क्राइम के अकॉर्डिंग होगा और कितनी सज़ा होगी ये सब कुछ डिपेंड करता है कि क्राइम किस तरह का था। तो होप फ्रेंड कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।